आज का जो टॉपिक है वो है हेल्थ तैसा जितना मर्दी कमाल हो अगर आपको यह नहीं पता कि अपनी बॉड़ी को इंशनते कैसे रखना एकिसे रखना है और सिर्फ एठ्डी आई अंधर से भी एक कैसे रखना है लोग कोशिश करते थो है especially लड़किया, weight loss, weight loss, weight loss, उसके चकर में अंदर की energy खट्म हो जाती है, कहने का मतलब है अंदर से energy भढ़ती रहे, बाहर से आप fit रहें, अंदर से पूरी तरह से healthy रहे, यह आज के session का topic है, यह नहीं कि बीच में आप जो question सोच कर गया हो, को यहांपर आरहे थे, मिलको यह पूछना है पूछना है, पूछना है, तो गुसकर के बीच भीच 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 भीचु नहीं है था भीच भीच को, जिस topic पे हम है, उसी पे stick रहना है, अगर उससे related कुछ नहीं समझ आरहे है, तो आप पूछ सकते हूं, क्योंकि सब से हेल्थ है और हेल्थ पी अंदर से स्ट्रॉंग हाँ क्या बुला प्रेश्ट निरोगी काया थोड़ा सी मुझाग चलेगा या नहीं थोड़ा चल सकता है अब ही मेरा मजग उड़ा सकते हो भी जो पर तो यही तो आजी सेशन में होने वाला है कि ऐसा क्या होता है कि अभी आएगे करकेश के उपर आएंगे अब भार से भी फित और अंदर से भी फित और सिर्फ इतना इनाई पूरी तरह से एक्टिव रखना है बाडी को कि मना जब हमको बोडी जरूरत है किसी भी काम को करने के लिए, चितनी देर के लिए है तो बॉडी हमारा साथ दे, जसे अगर हमको सुबख उटना है exam time चल रहा हो चार बज उटना है तो बॉडी हमारा साथ दे, कोई कुई कुट्त्र पुझे पड़े हुए है, तो बॉडी साथ दे, कि यह लड़की छेड़ी है तो बोडी साथ दे लड़की का भाई पीछे पारा हो गई तो बोडी साथ दे तो ऐसा कैसे होगा पता ही अचे योगा एंड मेडिटेशन बोड़ दिंग्स आर इंपोर्टन ठीक है लेकिन योगा और मेडिटेशन बहुत बोरिंग नहीं होता है क हमको प्राक्टिकल से लुशन निगालना है मेरे सेशन को अगर आप लोगों ने दियान से देखा होगा मैं थिरॉटिकल बातों में बिलीव नहीं करता हो कि कहीं से कुछ पढ़ लिया और बोल दिया आपने सुना हां सुनने में बढ़ा अच्छा लग रहा है पता नहीं कर आपनी कर और योगा इंटरस्टिंग तरीके से गल है कैसे अपने अउस पास मतलब अपने साथ लोगों के साथ खेल के साक्र ऑफिर एक-दोनो पॉमपिश्ण लगा है तो योगा लोगा फोटां इंटरस्टिंग को का ऐसेस इसए कंगशेिधї aarp ओऊ-क्तर marketers लेक्तिम द डिपेंट हो जाओगे लेकिन अगर फॉर्चुनेटली आपको कोई ऐसा परसन मिल जाए जो आप से बेटर है फिर चाहिए योगा में चाहिए जिम में चाहिए अरोबिक्स में किसी भी चीज में तो वह आपके लिए इंस्पिरेशन है उसके साथ में जा करके चिपक जाओ तो चिपक जओ मतलब वैसे नहीं मतलब उसके साथ में रहो ठीक है अश्री लोग बोलता हूँ कुछ भी उसका मतलब कुछ और ही निकाल लेते हैं उसके साथ में आप लग जाओ लग जाओ तो जो भी है मतलब उसके साथ में आप exercise करना शुरू कर दो यह योगा करना शुर सिर्प करतेगा सर्म अधिटेशन जहां तक है मेडिटेशन योगा इस गुड़ फर मेंटल अवेरनेस्ट बट सर्फ एक मोस् इंपोर्टेंट चीज जो नोटिस की गई है प्रॉपन न्यूट्रिशन की नॉलेज प्रॉपन नॉट्रिशन की नॉलेज इंडिया में मोस्ली पीपल को है नी वाट लगी पड़ी इशरीव की पता नहीं करना के एक मेरे अंकल है ठीक है वो USA है उनसे जब मैंने पूछा है वो कहते हमारे आपको बंदा पड़ा लिखा नहीं है बट उसे प्रॉपन नॉट्रिशन की नॉलेज बट अपने इंडिया में बंदा कितना भी पढ़ लें कितना भी कमा लें बट उसे नुट्रिशन की बात करो आपको तो अपरेशन का काम है अगर आप मुझसे पूछोगे कि अपनी बॉड़ी को अगर हमको फिट रखना है जो अभी आपने भी पूछा था कि अगर हमको पूरी तरसे एक्टिव रखना है तो मैं चरस गांजा नहीं लेता हूँ इस ते रोइट भी नहीं लेता हूँ दारू भी नहीं पीता हूँ चमन प्राश लेता हूँ यह करी भाई ने बात देशी अवार के चमन प्राश लेता हूँ सब इच बैंड अरे कोई सा भी ले लो इसमें क्या बर्ग बड़ता है अब मेंसे अड़ कर वाओगे यहां पर कुछ चीज़े ऐसी होती है जिसको हम खाते हैं जिसको खाने के बाद में हमारे अंदर आलस आने लग जाता है कुछ चीज़े ऐसी है जिसको हम खाते हैं तो हम आटोमाटिकली चार्जड अप हो जाते हैं तो अगर आप चार्जड अप रहना तो चाहते हो लेकिन खा रहे ह वैसा जिसकी वज़े से आप पड़े रहोगे तो अब आपके अंदर एक conflict create हो जाएगा माइंड के अंदर एक बड़ा अजीब सा conflict create होगा एक तरफ से आप active रहना चाहते हो दूसरी तरफ से आप खा ऐसा रहे हो जहां पर आप active रही नहीं सकते तो nutrition की knowledge बहुत ज़रूरी है क्योंकि अपनी body को fit रखने में 90% जो roll है अगर आप में से पूछोगे although it may look odd to you all 90% जो roll है वो है diet का और 10% है exercise का और यहां पर आप किसी से भी पूछोगे diet के उपर आपका क्या है अरे नहीं नहीं मेरे को पतला होना है मतलब लोग को एक ही चीज़ पता है कि अगर मैं मोटा हूँ मुझे पतला होना है तो मुझे भागना है सब भाग रहे हैं खचरों किसे ब्यारा वर्ड है यह खचर बना चाहे मैं wealth की बात करूँ चाहे health की बात करूँ खचर भई क्या वहीं है यह मट नहीं हिलने वाला है समझ गए ना कि मेरी फर एक्जामपल के अब मेरी शादी हो रही है मेरी शादी में छे महिने रहे हैं मेरे को फोटो में अच्छा लगना है लड़की को सब आ करके बोलेंगे कि बिटे दूला कहा है यह तो दूले का बाप लग रहा है अब क्योंकि एक मोटिवेशन आया बाहर से टार्गेट मिल गया गोल मिल गया छे महिने रह गए अब उसको कोई तरीका पता ही नहीं है क्या करेंगा बागेगा पाग लोग तो छे महिने में तो पतला हो गया लेगे छे महिने बाद देखोगे तो अरग डबल पेले से भी था अश्चान पिसे प्छिए भाधर थेले से भी बढ़िया बाद पहले से भाले से भाल वी जादा खाने घर का बोलते हुट इंढ अगर हाते घर का है विरें ऐससे तो भूके नंगे लगते कभी मेरे रेलेटर्स वोगते हैं इपिटा कुछ खाया पिया गर मैंने आप वो तो सही कहने पीने के लिए आपको देखो ना पेट कहा पर जा रहा है पुचास-पचास साल की उबर में प्रेगनें लगते हैं लेडी क्या हो रहा है देखो जो साइंटिफिकली पॉसिवल नहीं वह भी पॉसिवल करके दिखा रहे हैं अब जोवा नहीं तोड़वा लगते हैं पेट में तो आप बढ़ा है अब हो तो सही कहने पीने के लिए को छोड़ता ही नहीं आम जैसो के लिए तो हम ऐसी हो जाते हैं लोग जुंदगी में आगे बढ़ने करें तो पेट आगे बढ़ जाता है तो अब क्या है एक रास्ता यह होता है कि भागो पागलो की तरह खचोरों की तरह या फिर क्या करेंगे सीधा ही डाइटिंग की बात क लगहां मुझन सभिली त्रहले। hear को ठीम जाते हैं अगर आप एक बंदे के टॉर्चर करते रहो करते रहो क्या होगा कि एक ना एक दिन वह आप और करे गा पद्र है अब सखेगा कभी नहीं आप जाएगा तो अब हो जाएगा इसा ही होता है इटिंग आप करोगे सब बेकार है क्योंकि उसकी वज़े से एनरजी बॉड़ी के अंदर से निकल जाएगी तो अगर हमको कम खाना भी है तो उससे आप हलका फुलका इदर उदर कर रहे हो तो ठीक है लेकिन अगर आपकी जरुवत है बॉड़ी की मानलो 1600 कैलरी इसकी और आप सीधा हजार कैलरी पर आगए एक दो दिन से उपर नहीं चल पाओ उगे उसके बाद पर अंदर के सारे सिस्टम्स बिगड़ने लग जाएंगे अब आप बताना में सही कह रहा है गलत कह रहा हूँ जो लोग यह डाइटिंग करते हैं आप देखोगे उनकी स्किन लटक जाएगी या वैसे तो पतले हो गए देखने में सीख्ची पहलवान लग रहे हैं लेकिन जो फैट है वो लटक रहा है अब अब लड़के हो तो लड़के का हाथ लगा सकते हो लड़कियों के बत लगाना जा करके एक बार देखने दो मुझे आप क्या कर रहे हैं लेकिन अगर आप देखोगे तो क्या होगा फैट लटक जाएगा मतलब बॉडी में इसे फैट नहीं गया है मसल्स गर गई है मसल्स गरने की वजह से वेट लॉस हो गया है और वो मेंध मशिन तो देख खोश हो रहे हैं है कि मेरा वेट लॉस हो गया एतना जवाया उतना लू खेलो कों करनाए इंपोर्टन नहीड निए तो किलो कम करना इंपोर्टन नहीं विज आपको काफी वेट लॉस हो गया है तास मिनिट से खड़े हो इसी लिए आपको खड़े रखा था था देहन नूट्रिशनेस्ट है फिर भी तो नूट्रिशन की सही नॉलेच मालब क्या होता है नूट्रिशन अगर मैं नूट्रिशन का अब मैं यहां पर डिस्क्लीमा डालना चाहूंगा कि मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूं मैं कोई प्रोफेशनल नूट्रिशनिस नहीं हूं मैं कोई डाइटिशन नहीं हूं मैं को वेजसी इसी है जो बहुत important जो आप लोगे पास में होनी ही चाहिए कि हमारी जो भी डाइट है जो हम खाते हैं उसमें कितने काब्स हुने चाहिए कप्स काम्सट होता है काब होगे कितना प्रोटीन ठाप होना चाहिए कितना फाट होना चाहिए लोग क्या गलती करेंगे, फैट को ही निकाल देंगे अपने डाइट मेंसे, उससे क्या होगा, आपका जो फेस है, उस पर से गलो चला जाएगा, अभी आपको गलो नजर आ रहा हो, एक चमक नजर आ रही होगा, वो चमक क्यो है, वो फैट की वज़े से है, प्रोटीन की वज करता है, उसके अलावा, जो आपकी स्किन है, उसके लिए बहुत जरूरी है, अंदर जो बोड़ी के फंक्शन jużके लिए बहुत जरूरी है, तो फैट भी बहुत जरूरी है, ऐसा नए कि पहाँ करना है, रोटी से घी लगाना बन्द और हम सोच रहे हैं कि अमारे बहुत जो चड़ा है निया निया एक्स्ट्रा वर्जिन ओलिव और सबसे बढ़िया होता है वो लेकर गया है और उसमें पकोड़े तल करके खा रहे हैं जबकि जो एक्स्ट्रा वर्जिन ओलिव और होता है वो कुकिंग के लिए नहीं होता है कुकिंग के लिए जो हमारे इंडियन अगर आपको प्योर कहीं से मिल जाए तो उसके अलावा अपना देशीगी हो गया वो बुरा नहीं है coconut oil is best बहुत ही अच्छा है तो nutrition का अगर मैं आपको short में बता हूं कि मेरा अगर डेली रूटीन क्या है आप लोगों को मेरी वाली वीडियो देखिए फ्राम एलीजिन तो रियालिटी उसमें मैंने बताया था कि मेरा पले जो वेट था एड़ आटी-फाइव केजी आज की रेट में है और शिक्ती नाइन केजिए तो 69 और मज़े की बात क्या है अगर एक प परसंटेज़ कम है मःसल परसंटेज ज्यादा और यह अच्छा होता है अगर आपकावत लॉष तो होगया लेंकि उसमें फैक परसंटेज बहुत ज्यादा और आपके लिए बुरा आपकी बुराइं तो हमारा किना होना चाहिए मुसल इसब बढ़ाना है फैक 10 मे die ऐट चलो मैं सुबह से स्टार्ट करता हूँ, सुबह से क्या रूटीन होना चाहिए, सुबह उठते ही, थोड़ा पानी गरम किया, उसमें थोड़ा सा नीमुनी छोड़ा, हनी डाला और पी गए, उससे क्या हुआ, एक बार को बाडी चार्जड अप हो गए, अब जो भी मैं कह रह कर रहा है, समझ गए है, मालने नूट्रिशन में और हेल्थ में कोई हार्ड और फास रूल नहीं है, आपको समझना होता है अपनी खुद की बाडी को, कि मेरी बाडी कैसे रिस्पॉंड कर रही है, जैसे मेरी बाडी बहुत अच्छे से रिस्पॉंड करती है, उसके बाद म इमिजिटली एक फुरूट काना है, यह मैं करता हूँ, मैं आपको नहीं करता हूँ, क्यों करता हूँ, क्यों करता हूँ, तो उसके लिए बेस्ट क्या है, बिनाना, simplest and easiest to eat in the morning, तो युष पर आप किसी ओपर डिपेड नहीं करते हूँ, अनार खाने लगए तो हो गया कामापना, लगे रहो होगे, एक गंड़े तक, ये काम दादी करे तो अच्छा लगता है, ये दादी नानी के लिए चोड़ दो, क्या ज अनार खाने का बड़ाओ मत है, जे बनाना, उसके साथ में थोड़े से ड्राइ फ्रूट्स खालो, जिसे फ्रूट के साथ में अगर आपने थोड़े से भीगे बदाम खाली है, तो अब क्या हुआ, ये पूरी की पूरी एक मील हो गई, आपकी बॉड़ी को आइडिली हर तीन-तीन घंटे में एक मील चाहिए, य क्या हालत हो जाती है, आपको कभी भी इतनी जादा भूक नहीं लगनी चाहिए, कि आप खाने के लिए पागल हो जाओ, ये इसका लॉजिक है, कि हर तीन-तीन घंटे में थोड़ा-थोड़ा कुछ ना-कुछ खाना है, उसके बाद में पार्क चला गया, दस से पंदरा मिनि कर दो पुशप साल लिया, मतलब को रूटीन नहीं है, आप समाझे है, रूटीन यह है कि मुझे डेली जाना है, पंदरा मिनिट के ले, लेकिन यह नहीं है कि वहा पर जाकर क्या करना है, तो इससे क्या होता है, कि वह बोरिंग नहीं होता कभी बीजिकि रोज कुछ अलग ह यह हो रहा होता है, यह अगर मैं कहूं कि मुझे डेली पार्क में जाना पड़ेगा क्योंकि मुझे फिट रहना है, इस सो बोरिंग, आपका मनी नहीं करेगा अटले दिन जाना है, तो मुझे रोज मज़ा आता है, रोज में कुछ अलग देख रहा होता हूं, जिसे वहां कबूतर आता है, नॉर्मली यह रोज होता था, लेकर उस दिन मैंने एक अजीब सी चीज देखी, वहां पर कोई कबूतर नहीं था, फिर मैंने देखा क्या चक्कर है, तो वहां पर एक पोल है, जहां पर वो जगह है, जहां पर कबूतरों दाने डालते है, उस पोल के ऊपर एक कील बैठी हुई थी, there was an eagle sitting there, मैं देख रहा था, आराम से वहां पर बैठा हुआ, for almost 15 minutes, this is meditation, आप समझ गए, this is meditation, देखो, क्या किया मैंने यहां पर, कि health को meditation से link कर दिया, और पता भी नहीं लगा, meditation क्या समझते हो आप लो, कि आपको एक मंतर दे दिया और उसको जपे जा रहे है, वो meditation है, meditation का मतलब क्या है, ध्यान देना एक जगे पर, अपने thoughts को देख लेना, meditation है, अपने mind को observe कर लेना, meditation है, अंदर गुसा उठ रहा है, उसको जान लेना, meditation है, अंदर कुछ negative feelings, negative emotions चल रहे है, मालो आपका break up हो गया है, उसके बाद में हालत खराब होई पड यहार, हाँ, चल बोतल लेके आते है, दो तीज़, एक की capacity उचल, चार बोतल पी जाते है, तो उस वक्या कर सते हो, एक option तो यह है, नशे में चले जाओ, भूल गया, और रुटी सीधी हरकते करो, तो अब क्या हो रहे है, अब ध्यान से दूर जा रहे हो, दूसरा option क्या है, which is much more interesting than this, face, face भी कैसे करते है, मतलब देखो के अंदर चल क्या रहा है, it is so interesting, this is real meditation, reality और illusion के बीच के difference को समझना, meditation है, thoughts एक illusion है, यह अंको कब समझ आता है, दिखाऊं आपको practically दिखाऊं, देखो, real meditation समझो क्या होता है, अपने आपको बोलो, देखता हूँ, मेरे mind में क्या thoughts चल रहे हैं, इतना सा बोल दो अपने आपको, बढ़ा interesting कुछ होगा यहाँ पर, आप मुझे बताना, मैं नहीं बताऊंगा कि क्या होता है, पूरे ध्यान से देखो, बताऊ क्या होता है, यह आप सबका experience है यह मैं बोल रहा हूँ, ब्लैंक हो गया, तो क्या हो रहा था, क्या experience आपका कह रहा है, जैसे ही आपने अपने thoughts को देखना शुरू करा, तो thoughts, गयाब, जैसे ही आप उसको देखते हो, वो गयाब हो जाते है, इसका मतलब क्या है, thought is just an illusion, देखता हूँ मैं अपने अंदर ये अंदर क्या बोल रहा हूँ, बिना बोले कोई thoughts नहीं होता है, तो देखता हूँ मैं अपने अंदर ये अंदर, अपने आपको क्या बोल रहा हूँ, जैसे देखता हूँ, बोलना बंद हो जाता है, सल्जे, ये meditation है, ये आपको कोई सिखाएगा नहीं, किसी बुक में नहीं मिलेगी इस तरह की meditation, ये समझना परता है, ऐसा इसलिए हुआ क्यों कि थाट्स आर जस्ट अन इल्यूजिन, जैसे भूत, जब भी आपको जिस भी भूत से डर लगता है, अंदेरे से डर लगता है, तो एक बार जाओ अंदेरे में जा करके देखो, तो उस भूत के बारे में, जो आप सोच रहे थे, कि उस अंदेरे कमरे में वहाँ पर भूत होगा, जब जा करके देखो कि कोई भूत नहीं मिलेगा, मिल गया तो, मिल गया तो ये मिल गई तो, ठीक है, ये फटा फटा आगे बढ़ते हैं, हेल्थ के ओपर वापिस से आते हैं, मैं आपको अपना रूटीन के बारे में बता रहा था, कि मैं क्या करता हूँ, और आपको अब इसको ब्लाइंड ली फॉलो नहीं करना है, इसको याद रखना है, दो भी मेकानिकल अबाउट इट, कि वो करता है, तो मैं भी ये ही करूँगा, मैं भी ये ही करूँगा, अपनी बॉडी को समझना है, कि ये करने से आपकी बॉडी किस तरह से रिस्पॉंड कर रही है, तो क्या किया, फूट्स खाए, उसके साथ मैं सब्सक्राइब फूट्स खाए, उसके बाद में थोड़े तर्बॉक किया, क्योंकि खाते एक दम से एकसरसाईज नहीं करते हैं, तो थोड़ा सा अराम अराम से वॉड किया, उसकी भी कोई पैटन नहीं है, कि रोज यही करना है, कभी बैठा हुआ हूँ, कभी मन कर रहा है तो पाक में exercise भी कर रहा हूँ, कभी नहीं भी कर रहा हूँ, कभी सिर्फ चल रहा हूँ, कभी तेस्ट चल रहा हूँ, कभी धीरे चल रहा हूँ, कभी jogging कर रहा हूँ, समझ गए? कोई pattern नहीं है, routine है, routine जरूर किया हरावं 20 से 25 मिनिट योगा के साथ में मैंने कुछ और चीजे हैं उसको मिक्स किया हुआ है मतलब बेसिकली महापर क्या गड़ना होता है पहले मसल्स को स्ट्रेच करना होता है उसके बाद में मसल की कुछ इक्सरेंदनिंग की कूछ एकसरड़िस करना हुआ तो आपने घर में एक रॉड लगवाई होई हैं दो छोड़े-चोड़े डंबल रख्ये होएं हैं कोशिच हमें पता तो होना चाहिए हमारे अंदर क्या चल रहा है आपको सब पता है कि बार क्या चल रहा है WhatsApp के थू, Facebook के थू, अपने दोस्तों के थू, TV में, अख़वारों में, आपको सब पता है कि दुनिया में क्या चल रहा है, आपको सब पता है वो सबसे हेवी मील होनी चाहिए आपकी, जादा खाने से आप यह मत समझो कि आप बोटे होते हो, सही ना खाने से आप बोटे होते हो, मैं बहुत जादा खाता हूँ, अगर आप कभी मेरी डाइट आकर देखो कि तो आप डर जाओगे, काओगे यह क्या हो रहा है, पट और सुपमा, आप लोगों ने सुना है इसके बारे में, और सुपमा, that is very healthy, उसमें कुछ आप वेजटेबल्स डाल दो, यह डाल दो, यह डाल दो, मैरे को खुद को भी कुकिंग आती है, बेसिक सी, तो अगर घर पे कोई नहीं होता है, तो मैं खुद ही बना लेता हूँ, ऐसे डिली चेंज होता रहता है, कभी ब्राउन ब्रेड में पीनट बटर लगा दिया, वो ले लिया, नॉर्मल बटर से पीनट बटर बेटर है, ठीक है, इस तरह ऐसे कभी पोहा ले लिया, कभी बेसन का चीला ले लिया, हम क्या कर रहे हैं, हम को यह लग रहा है कि भार की जो चीजे हैं, वो बहुत अच्छी है, अपना जो यह बेसिक जो फूड है ना, वो कमाल का है, उसमें नुटरिशनल कांटेंट बहुत अगड़ा है, जैसे बेसन का चीला बहुत अच्छा है आपकी हेल्थ के लिए, तो ब्रेकफास के साथ में मैं क्या लेता हूँ, मैं प आपको प्रोटीन लेना है, उसके लिए भी लोग बोलते है, इतने टाइम्स लेना है, यह लेना है, वो लेना है, पर उसकी थोड़ा सा आसपास होना चाहिए, तो 70 अगर आपका वेट है, तो मिनिमम आपको 50 ग्राम तो लेना ही लेना है, अपने सर्वाइवल के लिए, लो है, काम का लग रहा है, भूख लग गए है, भूख लग गए है, भूख लग गए है, बगाएं पाजी, छखले उटूरे, उसके बाद में 12 बजे के आसपास, 12-12 बजे के आसपास में, I take an apple, वो apple में अपने साथ में office ले जाता हूँ, तो एक डबे में apple डाला, ले गया, य बोडी के लिए क्या ज़रूरी है, सिर्फ काब, प्रोटीन और फैट ज़रूरी नहीं है, फाइबर भी बहुत ज़रूरी है, उसके बाद में लंच किया नियर अबाउट दो बजे के आसपास, लंच में क्या करता हूँ, बहुत सारा salad लेता हूँ, यह हम गलती करते हैं, य इससे बढ़िया कुछ नहीं है, और किसी दिन आप घर पे हो, छुटी का देने तो मूली भी खा सकते हो, आफिस में अवाइड करो, तो साथ में थोड़ा सा मिक्स वेज ले लिया, दो रोटियां, साथ में दो कटोरी दाल हो गई, रोज अलग अलग टाइपी दाल हो गई, कभी राजमा हो गया, कभी छोले हो गया, कभी, कुछ भी, रोज अलग अलग, उसके बाद में पांच बजे के असपास में, अखरोट खाली है, चार पांच बजे, बहुत जादा नहीं खाने आए यहां पे, यह सिर्फ इसलिए है कि एक बार आप फिल अप हो जाओ, अगर माइंड को यह लगा, यह तो मुझे भूगा मारता है, लंच करता है, उसके बाद में अठ गंडे तर खाता ही नहीं है, तो माइंड क्या करेगा, बॉडी में फैट को प्रिजर्व करना शुरू करतेगा, तो अपको समाहीं नहीं आएगा मैं मोटा क्यों हो रहा क्यों कि आप कम खा रहे हो, गाप बहुत जादा है, हर तीं-तीं घंडे में खाते रहोगे, तो माइंड को सिंगनल मिलता रहेगा, माइंड आराम से रिलक्स रहेगाँ करेंगे, वह पतला होना किसी काम का नहीं है, वही से मैंने सेशन को शुरू किया कि एक है अब हार से द लेता हूँ डिनर जो है वो सबसे हलका होना चाहिए आपका जो भी फिटनेस लेवल है उसको डिरेक करेक्शन डिनर से है इसके कहवत भी है मेरे को एक्जैक्लि याद नहीं कहते हैं कि जैसे सुबह खाओ तो राजा की तरह है रात को खाओ बिखारी की तरह है बिखारी ऐसा है आपकी हेल्थ का डिनर लोकों का सबसे है उहरा है और सबसे लेट हो रहा है मैं गया रहा हूं इसलों जल्दी और लाईट से लाइट तो अब अब क्या कर सकते हो रात को दूद्ध Pioивается हो भरीया हो गया भूख लग लग नहीं कि इतनी कैलरी से नहीं है main शुगर के अंद that means 120 calories आपकी sugar के थूरू आ रही है in fact जो भी white चीजे है ना आप ये सुनने में अजीब लगेगा उसको white poison भी बोलते है white sugar white salt white bread तो ये white से थोड़ा सा दूर रहो, तो बजाए चीनी डालने के, और चीनी से आपको एकदम से energy मिली और एकदम से energy गिरी लेकिन फीका होता नहीं है उसमें भी sugar होती है ऐसी कोई चीज नहीं है जिसमें sugar ना हो sugar क्या है? carbs है ऐसा कुछ नहीं है जो आप खा रहे हो जिसमें sugar ना हो body ultimately उसको एनरजी में ही convert करती है तो एक तो है कि आप sugar से energy लो इकदम से एनरजी मिलेगी, एकदम से घरेगी, फिर आपको भूख लग जाएगी, फिर छिप्स खा रहे हो, ये खा रहे हो, उल्टे सीथी चीज़े खा रहे हो, होता है, तो इसका बैटर ऑपशन क्या है, आपने साथ बजे दिनर किया, आठ बजे दिनर किया, दस बजे एक ग्लास दूद पी लिया, फीका, धीरे-धीर आदर डालोगो तो फीका ही अच्छा लगने लग जाएगा कुछ दिनो बाद, फिर मीठा अच्छा ही नहीं लगेगा, उसके बाद में और एक घंटे बाद एक ग्लास और पी लिया, पेट फुल, क्यालरीज उतनी ही गई, बल्क सेन होता है, तो वो धीरे-धीरे रिलीज होता है, तो रात को हमारी बॉड़ी को, जो रिपेर वर्क होता है, आपकी पूरी बॉड़ी का, वो रात को हो रहा होता है, तो रात के लिए इस एक्स्ट्रीमली गुड, कि अगर आप रात को प्रोटीन लेते हो, उससे एक और बे में श्रोटीन भी आ गया है, 않हे है कोछ भी एख जाख लगएब इस में जो कह रहने हमें तेस्ट नहीं है दोटोंगा है, बहुत टेस्टी लिए भी तेस्टरास क्रिया का श्कताइव तेस्टनिक, भी लोग होदा श्रॉक्त ऐख spice अश्च में बाद में आजदत ही पड़ आती है, तो मेरे आजदत पड़के हमें के चाहूं भी तो तेज नहीं का सकता है, चबा करके खाने के आजदत पड़े है, अमार ठूस नहीं सकता है, यह भी वह लो थी भुसो, तो वह नहीं हो सथाथ," यह विष्यू अल्डरी बस्ट ख राँ घे विष्यू руगोिग अल्डरी बस्ट अ gagnे गन्या से अऊटिक पर मैंक